कुछीनगर जिले में जहरीली शराब पीने सो हुई तीन मौतों के मामले भूई है कारवाई मामले की प्रार्थ में की दर्च करते हुए एक आरूपी की गिरफतारी भी हुई है आपको बता दे कि वह शराब के लिए चर्चित थाने के यसो विने पाठक को भी लाइन हाजिर कर दिया गया है यसपी ने कहा कि पांच मौतों की सूचना की हो रही है चानवीन पुलिस के मौझूदगी के बावजूद एक का हो गया था अंतिम संसकार दो का हो सकत है पोश्मोटम क्या मामले को निप्टानी के लिए कराय जा रहा था मृत्कों का अंतिम संसकार ये चानवीन का विशय है आपके बता दे कि कुशिनगर जिले के तर्या सुजान थाना च्वेद के जवही दयाल में अतदिक मदिना सेवन से दो लोगों की मौत के मामले में देर शाम जिलादिकारी कुशिनगर डक्टर अनिल कुमा सिंग पुलिस अधिक्षा के राजीव नराड मिस्ट ने जवही दयाल पहुँच कर पीडित परिवार और ग्रामीडों से जानकारी हासिल की तनाधों की जवही दयाल में तीन लोगों की मौत होने की खबर सोसल साइट पर वाइरल होने के बाद मौके पर पहुँचे अधिकारियों के सामने जो बातें आई उसमें चर्चा है कि दो लोगो के परिजन भी मरे हुए लोगों का पोस्ट मौटम नहीं कराना चाह रहे थे लेकिन विदेक कारवाई के लिए मकामी पुलिस ने पोस्ट मौटम के लिए भेजा है आप उसके बाद आया है तो को रहे थे लात कु प्यट गड रहा है तो कोल हम गए थे मुबाल चार में लगाए तो देख रहे थे पटा है थे तौम ले गए ते धाक डरी गागवाद तब उसमें लगाए थे बोतल कर चड़ेगा कंटीर में रहें बवो कर लुग में रहें कर दीन लोग तीन लोग तीनिन लोग हम जनता है क्या नाम था रखाया सुगरीट था फर्ला प्रसौण कर किसमाों के 1959 हो राम होला दारूई ज़र बेचलाया नाधना की ज़ानल क्यों बताओअ नवाई है तम हमें मुट्वार नहीं टारूटे नजलील शट ए्टओंध किया आतान 22 कौंध दंपर ज Murphy 10 गहें है को बताओत लगी। तौभित खराब से मरल आप आप को लेटी बेटी यह बराबर दारू पीटर लेहें हैं तो दवाओ देतर लग कि ना बताओ कि अपनम पीटर नियाम जागर करते हैं तो ना क्यों तरह के मानूभी करते हैं लोगी ना ना को लागे दूर बिना दारू के भेचे ले हैं ओजा पीयले बालो दीके आइल बड़े घरत भाइल बाब उकर घाटना हो गईल बड़े हैं एक आम में मरल बड़े दू जाना डेबा निशाद घरालान निशाद दारू पहले से भीकाला है या दारू के हो माना ने कि यह पूल अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें